इस क्वेश्चन को अब हम थोड़ा सा स्पीड अप करेंगे, है ना, नहीं तो फिर तो आधा आधा घंटा लग जाएगा हर क्वेश्चन को करने में, और आप प्लेज में बैठे हैं, मेन क्लास में तो बैठे ही नहीं है, है ना। कोई नहीं, मेन क्लास जैसे फील करते हैं। राज ऑफ ग्वालियर, ग्वालियर के भैया राज, consigned fifteen thousand kgs of ghee. हाँ सही बात है, ये ग्वालियर, मुरैना, भिंड इस तरफ घी होते आता है। At rupees thirty per K G to his agent Siraj at Delhi. और ये घी ग्वालियर से दिल्ली जा रहा है, श्रीमंत माधवराव सिंधिया जी के शहर से दिल्ली जा रहा है। ठीक है साहब। He spent rupees five per K G as freight and insurance for sending the ghee at Delhi. पांच रुपए पर केजी हमने खर्चा किया है, पर केजी खर्चा किया है इस घी को दिल्ली पहुंचाने के लिए। तो भैया पंद्रह हजार केजी माल भेजा है, एक केजी की पांच, तो पंद्रह हजार इंटू पांच, ये हो गया सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज। ठीक है सरकार। और बोलो, on the way hundred K G of ghee was lost due to leakage which is treated which is to be treated as normal loss. Okay, यानी हमको पहले से पता था कि पंद्रह हजार किलो जब हम घी भेजेंगे तो उसमें से सौ किलो तो लीक हो जाएगा। Okay, and four hundred kgs of ghee was destroyed in transit, जबकि चार सौ किलो घी रास्ते में डिस्ट्रॉय हो गया। Rupees nine thousand was paid to consignor directly by the insurance company as insurance claim, और उसके बदले में नौ हजार रुपए हमें इंश्योरेंस कंपनी ने कंपनसेट भी कर दिया। ठीक है मालिक। अब सरकार आपका एक किलो घी कितने का था? सर तीस रुपए का। तो मालिक चार सौ किलो घी एक किलो कितने का? तीस का, ये हो गए बारह हजार। और प्रति किलो आपने कितने खर्च करे? पांच, पांच इंटू चार सौ, ये हो गए दो हजार। टोटल कॉस्ट ऑफ घी जो डैमेज हुआ वो है फोर्टीन थाउजेंड रुपीज। लेकिन कहानी में एक ट्विस्ट है, ये आपको तब मानना है जब आप बोल रहे हैं कि नहीं हम नॉर्मल लॉस बचे हुए घी पे निकालते हैं। लेकिन अगर हमने जो कॉन्सेप्ट आज तक बनाए हैं तो ये कहते हैं कि ये कैलकुलेशन गलत है। अब ऑल्दो ये कैलकुलेशन हमारे प्रिय, हमारे पूज्य, हमारे सर्वोपरि आई सी ए आई ने यही आंसर दिया है, यानी उन्होंने नॉर्मल लॉस को कंसीडर करने से पहले एबनॉर्मल लॉस की कॉस्ट निकाली और उसके बाद बची हुई क्वांटिटी पर नॉर्मल लॉस अप्लाई किया। लेकिन सरकार, हमें कोई सपने आ रहे हैं कि आई सी ए आई ने क्या माना है यहाँ पर। तो टेक्निकली बात करूं तो कॉन्सेप्चुअली जो हमने पढ़ा था उसके आगे ये क्वेश्चन गलत है, एब्सोल्युटली गलत है। हम हमेशा वही तो करेंगे कि भाई जब हमको पता है कि पंद्रह हजार भेजा है, चौदह नौ सौ पहुंचेगा, अब जो चौदह नौ सौ पहुंचना था उसमें से चार सौ का नुकसान हुआ है, तो अकॉर्डिंग टू मी जो कैलकुलेशन होगी वो ये होना चाहिए। मैं यहां पर इंस्टीट्यूट से थोड़ा सा अपोजिट जा रहा हूं, लेकिन विद ड्यू रिस्पेक्ट गलत है तो गलत है। अब माँ शिवगामी देवी से भी कभी कभी गलती हो जाती है, ऐसा नहीं है कि माँ शिवगामी देवी हमेशा हर बात सही बोले। तो माँ शिवगामी देवी यहां पर आप गलत हैं। तो कैलकुलेशन कैसे करेंगे? कॉस्ट ऑफ गुड्स कंसाइंड, क्योंकि भैया हमने आंसर नहीं देखा, हम एग्जाम में आंसर देख के थोड़ी बैठे हैं कि ये वाला क्वेश्चन हम रटके गए। तो जो नॉर्मल लॉजिक लगते हैं वही लगेगा। और नॉर्मल लॉजिक ये बोलता है कि हमने जब पंद्रह हज़ार लीटर पंद्रह हज़ार किलो घी भेजा तो हमें पता था कि चौदह नौ सौ पहुंचेगा। अब अगर चौदह हज़ार नौ सौ में से भी चार सौ के जी का घी रास्ते में डैमेज हो गया तो उस पर भी हमें प्रोपोर्शनेट नॉर्मल लॉस का खर्चा चार्ज तो करना था, क्योंकि वो अच्छा क्वांटिटी थी, अच्छी क्वांटिटी थी जो एक्चुअली बिकती अगर सही सलामत पहुंच जाती तो। तो मालिक शिवगामी देवी माफ करना, यहाँ पर तो यही सही है। तो और ये आपकी तो शिक्षा है शिवगामी माँ, आपकी तो शिक्षा है कि जो गलत है सो गलत है, और बेखौफ निडर होके बोलना, तो बस निडर होके बोलते हैं। प्लस कंसाइनर्स एक्सपेंसेस काय पे खर्च करें सर, वो तो पूरी क्वांटिटी खर्च करे होंगे, that was fifteen thousand K G into five. अच्छा, भाड़ा देने से क्या क्वांटिटी बढ़ जाती है? नेवर सर, कभी नहीं बढ़ेगी। तो फिर उस केस में क्वांटिटी वाले कॉलम में कुछ नहीं आएगा, सिर्फ अमाउंट में आएगा। तो मालिक अब कितना हो गया, फिफ्टीन थाउजेंड और five lakh twenty five thousand, ठीक है। हाँ जी, अब इसमें माइनस करेंगे हम सरकार नॉर्मल लॉस पहले ही, हाँ हम तो पहले ही करेंगे सरकार, क्योंकि टेक्निकली वही होता है। नॉर्मल लॉस सौ की क्वांटिटी, और इसका अमाउंट में कोई इंपैक्ट नहीं आएगा क्योंकि नॉर्मल लॉस का पूरा इंपैक्ट सिर्फ क्वांटिटी पे दिया जाता है, कॉस्ट वही रहती है। उससे क्या इंपैक्ट पड़ता है, न्यूमरेटर में कॉस्ट वही, लेकिन डिनोमिनेटर में क्वांटिटी हो गई कम, तो पर यूनिट कॉस्ट बढ़ जाती है। तो अब कितना आया, फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, और कॉस्ट सरकार वही। सर आप लिखते कैसा हूँ, पाँच पच्चीस लिखे थे और पाँच पचहत्तर लग रहे थे, थोड़ा तो हिसाब किताब से लिखो। अच्छा ठीक है, लो, अब इससे अच्छा नहीं लिख पाऊंगा, और इतना लिख के मैं सीए बन गया। हाँ तो मालिक fourteen thousand nine hundred K G माल पहुंचना है स्टैंडर्ड के हिसाब से, जिसकी कॉस्ट है five lakh twenty five thousand. जरा मालिक यहाँ पे इसी पॉइंट ऑफ टाइम पे जरा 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 कैलकुलेट तो करो, पर केजी कॉस्ट क्या आ रही है। हाँ सरकार, पाँच लाख पच्चीस हजार divided by fourteen thousand nine hundred, ये आ गया मालिक thirty five point two three four nine. अब मालिक याद तो रहेगा नहीं, डाल दो इसको मेमोरी में, मेमोरी में डाल दो। लेट कंप्यूटर should और calculator should memorise our calculation. Thirty five point two three four nine is the cost of per K G जो वहां पहुंचना चाहिए था, लेकिन हो गया एबनॉर्मल लॉस।
कितना सरकार? चार सौ। और इसको क्या लिखेंगे? Valued at standard cost. तो मालिक चार सौ into memory recall equals to होता है one four zero nine three point nine five, यानी one four zero nine four. देखो जब आप इंस्टीट्यूट के सजेस्टेड आंसर देखोगे तो यहाँ पर ये अमाउंट आएगा फोर्टीन थाउजेंड, क्योंकि उन्होंने नॉर्मल लॉस को एडजस्ट करने से पहले यानी तीस और पाँच पैंतीस रुपए पर एबनॉर्मल लॉस का वैल्यूएशन किया है। जबकि मैं बोल रहा हूं कि अगर ये नुकसान नहीं भी होता तो चौदह हज़ार नौ सौ पहुंचनी चाहिए थी। तो ये जो चार सौ का नुकसान हुआ ये अच्छी यूनिट का नुकसान है, तो आपको पहले नॉर्मल लॉस का एडजस्टमेंट देना ही चाहिए और उसके बाद जो क्वांटिटी आएंगी उस पर ही आपको एबनॉर्मल लॉस का वैल्यूएशन करना है। ठीक है मालिक, ये हो गया one four zero nine four is the cost of abnormal loss. वापस से क्वेश्चन पे आते हैं। Siraj sold seventy five hundred kgs. मालिक उठाओ कैलकुलेटर फिर से। कुल मिला के हमने फिफ्टीन थाउजेंड किलो घी भेजा था, इसमें से सौ किलो तो निपट नहीं था, निपट गया। चार सौ किलो और निपट गया एबनॉर्मली, तो पहुंचा कितना? Fourteen thousand five hundred K G. इसमें से सिराज भाई ने seven thousand five hundred K G माल बेच दिया, तो मालिक सेवन थाउजेंड केजी माल सिराज के पास बिना बिका पड़ा है at the end of the year, जिसका हमें इन्वेंट्री वैल्यूएशन करना है। क्या सिराज भाई ने कोई खर्चा किया? सरकार नहीं किया। तो जो अभी हमने वैल्यू निकाली थी कितनी, thirty five point two three four nine, उसी पर ही इसका भी वैल्यूएशन कर लो, क्योंकि सिराज ने कोई डायरेक्ट एक्सपेंसेस खर्च नहीं किए हैं। तो यहां पर सरकार सेवन थाउजेंड कैसे आया वो शो कर दो, fifteen thousand minus hundred minus four hundred minus seventy five hundred, seventy five hundred क्या है? सोल्ड। तो सात हज़ार यूनिट और एक पे वैल्यू होगी सर स्टैंडर्ड प्राइस पर, which is thirty five point two three four nine, अपने मेमोरी में पड़ा है। तो seven thousand multiplied by memory recall two lakh forty six thousand six hundred and forty four, two four six six forty four. यहाँ पर भी आपके क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यूएशन इंस्टीट्यूट के आंसर से पच्चीस तीस रुपए का डिफरेंस करेगा। क्यों करेगा वो हम रीजन समझा चुके हैं। तो मालिक कैलकुलेशन पूरी हो गई, अब आपको सिर्फ फिल इन the blanks भरना है। तो जल्दी से फिल इन the blanks भरते हैं। सबसे पहले माल भेजा, एंट्री क्या हुई? Consignment account debit to goods sent on consignment fifteen thousand K G into thirty, साढ़े चार लाख रुपए। ठीक है, अगला point to direct expenses incur by the consignor which is rupees five per K G. Entry क्या होगी? Consignment account debit to cash, fifteen thousand K G multiplied by five that comes to seventy five thousand. ठीक है सरकार, अब क्या लिखे सर? क्रेडिट में abnormal loss by abnormal loss account, amount कितना सरकार? One four zero nine four, और इनर कॉलम में शो कर दो क्या कि इंश्योरेंस क्लेम मिल गया नौ हजार का, देयरफॉर नेट लॉस बचा हुआ अमाउंट है। ऐसा क्यों? क्योंकि सरकार क्वेश्चन ने आपसे एबनॉर्मल लॉस अकाउंट बनाने को नहीं बोला है। अगर वो बोलता तो आप यहाँ से four one four zero nine four वहां ले जाते, फिर नौ हज़ार की रिकवरी दिखाते और फिर बचा हुआ five thousand ninety four P L में लेके जाते। अब वो शो करने का मौका तो आपको मिला नहीं, तो एटलीस्ट आप अपने एग्जामिनर को बता तो दो कि ग्रॉस लॉस इतना हुआ है, बदले में नौ हज़ार का रिकवरी मिल गया और बचा हुआ अमाउंट पी एल में जाएगा।
तो इनर कॉलम में तो भाइयों ग्रॉस लॉस आपने दिखा दिया आउटर कॉलम में, लेकिन इनर कॉलम में बस इतना दिखा दो कि इंश्योरेंस क्लेम मिला नौ हज़ार और बचा हुआ जो डिफरेंस है that is five zero nine four will be transfer to P and L, बस इतना दिखा दो। और क्या लिखोगे सरकार? अकाउंट से लिखेंगे, हाँ हाँ बिल्कुल लिखेंगे। कौन ने माल बेचा? सर सिराज ने, तो बाय सिराज अकाउंट। भाई ने सात हज़ार पाँच सौ किलो माल बेचा है साठ रुपए के भाव से, तो seven thousand five hundred into sixty that comes to four lakh fifty thousand. अब सरकार क्या सिराज ने कोई खर्चा किया? सरकार खर्चा, अरे वही माल छुड़ाने का खर्चा, माल बेचने का खर्चा और कमीशन तो कमा ही रहा है, वो तो हमें पता ही है। तो मालिक जरा चेक करो। हाँ सरकार, क्वेश्चन ने बोला है कि सिराज ने थर्टी थ्री थाउजेंड एडवर्टीजमेंट पे खर्च करे हैं, यानी डायरेक्ट एक्सपेंसेस नहीं है। हाँ तो सर इसका भी तो रिइंबर्समेंट उसको मिलेगा और ये भी तो कंसाइनमेंट business की खर्चा है, तो it should be debited to consignment account. हाँ जी सरकार, तो लिखते हैं। हाँ जी मालिक, तो सिराज सिराज को हमने क्रेडिट दे दिया, मतलब सिराज का नाम हमने यहाँ पर क्रेडिट कर दिया, मतलब सिराज को डेबिट दे दिया कि भैया तुमने हमारी इतनी सेल रखी है अपने पास, तो तुम्हें क्रेडिट भी मिलेगा क्योंकि तुमने हमारे बिहाफ पर एक खर्चा किया था। खर्चे का नाम क्या था? Selling expenses. Entry क्या हुई? Consignment account debit to Siraj और इनर कॉलम में selling expenses thirty three thousand rupee. और सिराज को इस सेल पर कमीशन भी तो मिलेगा। ओह, कमीशन का रेट क्या है? It is five percent on sale. तो मालिक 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 कितना? साढ़े चार लाख का पांच परसेंट। सरकार साढ़े चार लाख का दस परसेंट होता है पैंतालीस हजार और उसका आधा बाईस हजार पांच सौ, तो थर्टी थ्री थाउजेंड प्लस बाईस पांच सौ, तो ये अमाउंट आया fifty five thousand five hundred. ठीक है, और बोलो मालिक कुछ बचा क्या? हाँ हाँ बचा है ना, and that is closing stock का वैल्यूएशन जो आप ऑलरेडी कर चुके हो, तो लिख दें। हाँ हाँ सरकार लिख दो। And the amount is two four double six double four. और कुछ बचा क्या सरकार? कुछ भी नहीं बचा दोस्तों, सब कुछ हमने लिख लिया। तो सीधे लिखते हैं, you are required to calculate the amount of abnormal loss. निकाल लिया सरकार one four zero nine four. Value of stock at the end, sir ये भी निकाल लिया, कितना आया था? Two four double six double four. And last, prepare consignment account showing profit और loss on consignment if Siraj is entitled to five percent commission on sale. हाँ सर वो भी लिख लिया। तो मालिक बचा क्या है? सर कुछ नहीं, बैलेंसिंग फिगर में नेट प्रॉफिट या लॉस। तो चलो नेट प्रॉफिट ही आना चाहिए, नेट प्रॉफिट ही आना चाहिए, क्योंकि क्रेडिट में साढ़े चार लाख और ढाई लाख सात लाख रुपए पड़े हैं, जबकि डेबिट में सब मिला के भी सब मिला के भी साढ़े पाँच छह लाख से ज़्यादा नहीं है, तो प्रॉफिट ही है। तो क्या लिखें? That profit will be transfer to general P and L. तो to general profit and loss account, और क्या आएगा? Balancing figure. तो मालिक प्रॉफिट निकल के आया one lakh thirty thousand two thirty eight, और ये लेकर जाएंगे हम अपने general profit and loss account में। इसके साथ इसके साथ इसके साथ हमारा कंसाइनमेंट अकाउंट तो हो गया समाप्त। क्या क्वेश्चन ने एबनॉर्मल लॉस के बारे में बात करी थी? हाँ सरकार, you are required to calculate the amount of abnormal loss. देखो अमाउंट ऑफ एबनॉर्मल लॉस तो निकाल चुके हैं, लेकिन अगर खाता बनाना है तो भैया बना दो।
खाता बनाने में कोई दिक्कत नहीं है, आधा मिनट लगेगा। ये अपन ने बनाया एबनॉर्मल लॉस अकाउंट। क्या लिखेंगे सबसे पहले? To consignment account one four zero nine four. फिर इसके बदले में पैसा मिल गया तो लॉस कम हुआ, लॉस कम हुआ तो क्रेडिट। इंश्योरेंस क्लेम अमाउंट था nine thousand and balancing figure by general profit and loss account five zero nine four. और इसके साथ आपका ये क्वेश्चन भी स्वाहा, टेन मार्क्स आपकी जेब में। और तो मालिक ये क्वेश्चन भी स्वाहा। अब क्या बचा? तो मालिक एक क्वेश्चन और बचा है जो आपके एग्जाम में आया है, मे बी मई अठारह में आया है, तो वो क्वेश्चन करते हैं और फाइनली आज कंसाइनमेंट को ठप्पे के साथ लगा के बोलते हैं कि बॉस अब तेरे में से कुछ भी हो जाए मेरे तो दस नंबर पक्के हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन उठाते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन आया है मई अठारह में। ये इन दोनों से अच्छा क्वेश्चन है थोड़ा सा, मतलब ये दोनों क्वेश्चन जो हमने करे ये बहुत ओके ओके थे। मई अठारह का क्वेश्चन थोड़ा सा थोड़ा सा अच्छा है। चलिए मालिक आखिरी क्वेश्चन वापस स्टार्ट कर रहे हैं कि किराए पे पानी फेरे जा रहे हैं हमारे और कुछ नहीं है, हमारी सारी भावनाएं बर्बाद की जाती हैं। हम्म श्री गणपत नहीं यार मुझे नहीं आया, ए गणपत, हाँ A Ganpat of Nagpur consign five hundred cases, five hundred cases of goods costing rupees fifteen hundred each. कौन सा सर पता नहीं, लेकिन पंद्रह सौ रुपए पर case to Rawat of Jaipur. Jaipur माल भेजा जा रहा है। Shri Ganpat pays the following expenses in connection with the consignment. और मालिक कंसाइनर जो भी खर्च करता है वो डायरेक्ट एक्सपेंसेस ही होते हैं, नाम में क्या रखा है, अब गणपत हो या कोई हो, नाम तो नाम है। ये तीनों खर्चे डायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं। जोड़ लो भैया कितने हो गए, fifteen plus forty five sixty plus fifteen seventy five thousand rupee. तो पिछहत्तर हजार रुपए गणपत साहब ने पांच सौ केसेस को भेजने का खर्चा किया, it's direct expenses. सरकार पिछहत्तर हजार रुपए divided by five hundred cases, for each case Ganpat spent rupees hundred and fifty. और एक केस था कितने का, पंद्रह सौ का, तो पंद्रह सौ प्लस डेढ़ सौ, सोलह सौ पचास रुपए कॉस्ट आ गई पर केस। कहां तक पहुंचाने की, जयपुर पहुंचाने की। और आगे बढ़ते हैं सरकार। श्री रावत, ये कौन है, consignee, sales three fifty cases at twenty one hundred per case, तो इक्कीस सौ रुपए इंटू साढ़े तीन सौ, मालिक ये होते हैं सेवन थर्टी फाइव थाउजेंड, तो सात लाख पैंतीस हजार की हुई है sales. Okay, and incur the following expenses. अब भी अपने को यहां पे बहुत ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि कंसाइनी के खर्चों को दो कैटेगरी में बांटा जाता है, एक जो माल छुड़ाने के हैं, जो माल दुकान तक लाने के हैं, और एक उसके बाद के। जो उसके बाद के हैं वो सेलिंग एक्सपेंसेस हैं, वो इन्वेंट्री के वैल्यूएशन में नहीं आएंगे। लेकिन अगर मैं कोई freight, loading, unloading, clearing charges pay कर रहा हूं तो वो निश्चित ही इन्वेंट्री के वैल्यूएशन में कंसीडर किए जाएंगे। ओके, तो सरकार क्लियरिंग चार्जेस, तो इसके आगे मैं क्या लिख दूं, डायरेक्ट। वेयर हाउसिंग किसकी होती है? जो माल पहुंच जाता है दुकान में उसकी ना, और पैकिंग सेलिंग सर उसकी जो माल बिक रहा है, यानी ये दोनों इनडायरेक्ट है। तो जिनके आगे डायरेक्ट लिखा है they will be considered in valuation of inventory, और जिनके आगे इनडायरेक्ट लिखा है वो प्रॉफिट से एडजस्ट कर दिए जाएंगे। और उसका टोटल कितना होता है? Thirty two thousand. It is found that fifty cases were lost in transit and question do not specify कि ये लॉस नॉर्मल है। और खोखे हैं साहब, अब खोखों में कौन सा उड़ जाएगा कि सड़ जाएगा, क्वेश्चन देता अगर वो नॉर्मल होता तो। तो मालिक हम इस नुकसान को एबनॉर्मल ही मानेंगे, चूंकि ये माल रास्ते में लॉस्ट हुआ है। इस माल के लॉस्ट होने से पहले एक तो इसकी कॉस्ट पंद्रह सौ पर केस लग चुकी है, और कंसाइनर का जो भेजने का खर्चा था डेढ़ सौ रुपये पर केस वो भी लग चुका है, यानी डेढ़ सौ प्लस पंद्रह सौ, इसका वैल्यूएशन होगा सोलह सौ पचास रुपये पर केस। और कितने केस हैं? पचास, यानी एबनॉर्मल लॉस की कॉस्ट आएगी eighty two thousand five hundred. Okay मालिक, अब आगे, and another fifty cases were in transit. बहुत बड़ा ट्विस्ट है दोस्त, बहुत बड़ा ट्विस्ट, ध्यान रखना। कंसाइनी जब क्लियरिंग चार्जेस देता है, लोडिंग अनलोडिंग चार्जेस देता है, माल छुड़ाने का खर्चा देता है, तो वो उन्हीं केसेस पे तो देगा जो जयपुर पहुंचे हैं, जो अभी रास्ते में ही हैं, दिल्ली से जयपुर के बीच में आगरा में है, वो पहुंचे कहां जयपुर जो उसको छुड़ाने का खर्चा दें। तो इसका मतलब कंसाइनी यानी हमारे रावत भाई साहब ने ये जो एटीन थाउजेंड खर्च करे हैं, ये सिर्फ उसी माल पे खर्च करे हैं जो जयपुर पहुंच गया। अब जयपुर पहुंचा कितना, तो ध्यान से पांच सौ केस भेजे थे, हाँ, पचास केस रास्ते में डैमेज हो गए, बचे साढ़े चार सौ, हाँ, और पचास केस अभी भी रास्ते में हैं, तो पहुंचे कितने? तो चार सौ केसेस ही पहुंचे हैं, यानी ये खर्चा चार सौ केसेस पर खर्च हुआ। ध्यान रखिएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट इस पूरे क्वेश्चन की बात है। अगर आपने इसे ऐसे धुन में चले गए तो निपट जाओगे, और अपने को निपटना तो बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए मालिक, थोड़ा सा वर्किंग नोट बना लेते हैं और फिर उसके बाद इसका हम अकाउंटिंग करेंगे। कुछ मैंने चार्ट बना लिया है, अब हम उसमें कंटेंट भरते हैं। सबसे पहले कॉस्ट ऑफ गुड्स सेंट, चलो मालिक कितना है कॉस्ट ऑफ गुड्स सेंट? सरकार क्वांटिटी थी उसकी पाँच सौ केसेस, प्रति केस कॉस्ट है पंद्रह सौ, तो पाँच सौ इंटू पंद्रह सौ ये हुआ seven lakh fifty thousand plus direct expenses of Ganpat. Sir खर्चे करने से क्या क्वांटिटी चेंज हो जाएगी? नहीं सरकार, बार बार मत बोलो। कितने खर्च करे हैं? तो टोटल तीनों मिला के हो रहे थे पिछहत्तर हजार, तो पर केस डेढ़ सौ, तो टोटल कॉस्ट कितनी आ गई मालिक? पाँच सौ cases, eight lakh twenty five thousand और पर केस साढ़े सोलह सौ। जो लॉस हुआ है हम उसको एबनॉर्मल मान रहे हैं, एबनॉर्मल लॉस पचास केस। मालिक पाँच सौ में पचास केस दस परसेंट होते हैं, तो आठ लाख पच्चीस हज़ार का दस परसेंट कितना हुआ? Simple eighty two thousand five hundred, और इसकी कॉस्ट का वैल्यूएशन भी साढ़े सोलह सौ ही होगा। ठीक है सरकार। अच्छा, इतने का हो गया एबनॉर्मल लॉस। और मालिक अभी भी गुड्स इन ट्रांजिट कितना है सर? पचास केस। इस पर कितना खर्चा हो चुका है सर? इस पर भी तो वही दो खर्चे हुए हैं, एक वस्तु की कॉस्ट और एक भेजने का खर्चा। तो सरकार ये भी पचास केस है, तो ये भी सरकार कुल भेजेगी मात्रा का दस परसेंट है, तो इसकी भी value eighty two thousand five hundred आएगी। ओके, तो मालिक फाइनली कितनी क्वांटिटी है, कितनी क्वांटिटी है जो जयपुर पहुंची? सरकार जयपुर पहुंची है चार सौ और उसकी कॉस्ट कितनी हो चुकी है? तो साढ़े सोलह सौ पर केस, चार सौ cases multiplied by one six five zero, that comes to छह लाख साठ हजार। ये हो गई cost of goods reached Jaipur. Okay, अब मालिक क्या हुआ सर? इसमें हमारे भाई ने यानी रावत भाई ने कुछ खर्चे करे सर, दो तीन खर्चे करें, लेकिन उसमें से काम का खर्चा है अठारह हजार, क्योंकि अठारह हजार माल छुड़ाने का खर्चा था और ये खर्चा इन चार सौ यूनिट पे किया गया है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो माल पहुंचा ही नहीं जयपुर उस पर क्या आएगा? Clearing charges. Clearing का मतलब होता है माल छुड़ाना, तो कौन सा माल छुड़ाओगे जो पहुंचा ना, तो पहुंचा कितना है सर? चार सौ boxes, forty five rupees per box. क्या नाम लिख दूं इसको? Consignee direct expenses. तो कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री, तो सरकार यूनिट है चार सौ और पर यूनिट हो गई सोलह सौ पंचानवे, वन सिक्स नाइन फाइव, और इसको टोटल जोड़े तो छः लाख साठ हजार plus eighteen thousand, that comes to six lakh seventy eight thousand. अब सरकार कुछ और बचता है? हाँ सरकार, क्वेश्चन ने आगे बोला कि हमारी तीन सौ यूनिट बिक गई, हाँ तो उसे माइनस कर दो। सरकार हमने कितनी यूनिट बेची? सरकार तीन सौ बेची, तो उसे माइनस कर दो। सेल्स क्वांटिटी, तो मालिक क्लोजिंग स्टॉक एट जयपुर सरकार सौ केसेस, एक केस सिक्सटीन नाइन्टी फाइव का, तो सौ केसेस, सौ into sixteen ninety five, that comes to one lakh sixty nine thousand five hundred. सुनो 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 सुनो, आज हमारे कंसाइनमेंट अकाउंट में दो क्लोजिंग स्टॉक आएंगे, क्योंकि वो माल जो जयपुर नहीं पहुंचा वो है तो कंसाइनमेंट का स्टॉक, जब अगले साल पहुंचेगा तो अगले साल बिकेगा, बिकेगा तो कमाएगा, लेकिन चूंकि उसकी कॉस्ट भी आप डेबिट कर चुके होंगे to goods sent on consignment के नाम से, तो अगर आपने उसका करस्पॉन्डिंग क्रेडिट नहीं लिया तो उसकी पूरी कॉस्ट इस साल भी डंप हो जाएगी, जबकि उसका रेवेन्यू अब अगले साल आना है। तो you have now two stock, एक स्टॉक इन हैंड One sixty nine five hundred, और दूसरा stock in transit eighty two thousand five hundred. मालिक आपका सारा कैलकुलेशन वाला पार्ट कंप्लीट हो चुका है, अब सिर्फ आपको अकाउंटिंग करनी है। तो चलिए जल्दी से पांच मिनट के अंदर इसके accounts बना डालते हैं और इस क्वेश्चन को भी स्वाहा कर देते हैं। सबसे पहले क्या क्या लिखेंगे, मैं लाइन से एक साथ बोल देता हूं और फिर एक साथ लिखूंगा। सबसे पहले आएगा to goods sent on consignment, कितना आएगा सरकार, पांच सौ इंटू पंद्रह सौ, साढ़े सात लाख। फिर क्या आएगा टू कैश, जो कंसाइनर ने खर्चे करे, कितना, पांच सौ इंटू डेढ़ सौ, पिछहत्तर हजार। फिर आएगा टू कंसाइनी, और उसके अंदर इनर कॉलम में आएगा एक डायरेक्ट एक्सपेंसेस अठारह हजार और दूसरा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस वो जो दो खर्चे थे, और तीसरा उसका कमीशन कितना, जितनी सेल करी उसका जो भी परसेंटेज है। क्रेडिट में क्या आएगा, तो क्रेडिट में आएगा बाय एबनॉर्मल लॉस, जो हमारा रास्ते में पचास केसेस निपटे, बाय कंसाइनी जो माल उसने बेचा, और बाय क्लोजिंग स्टॉक, और उसके अंदर आएंगे दो, एक स्टॉक इन ट्रांजिट और दूसरा stock at the premises of consignee. ठीक है, तो अब मैं लिखता हूं, एक साथ लिखूंगा। तो मालिक क्वेश्चन में बोला गया कि कंसाइनी को कंसाइनी को सेल्स पर दस परसेंट कमीशन मिलेगा, एंड कंसाइनी ने माल बेचा है seven lakh thirty five thousand का, तो दस परसेंट कमीशन कितना हुआ, seventy three thousand five hundred. अब इसका टोटल जोड़ लो कितना हुआ, अठारह हजार प्लस बत्तीस हजार प्लस तिहत्तर हजार पाँच सौ, ये होता है one two three five hundred. अब आपका कंसाइनमेंट अकाउंट पूरा बन चुका है। बैलेंसिंग फिगर में आपको मिलने वाला है कंसाइनमेंट का नेट प्रॉफिट। तो चलो मालिक कंसाइनमेंट का नेट प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं और इस क्वेश्चन को स्वाहा बोलते हैं। तो मालिक सारे कैलकुलेशन करने के बाद जो बैलेंसिंग फिगर आया वो आया one lakh twenty one thousand. So consignment के इस business में गणपत को एक लाख इक्कीस हजार का फायदा हुआ, और ये फायदा वो कहां लेकर जाएंगे, general profit and loss account में। और इसके साथ आपका कंसाइनमेंट खाता हुआ बंद। अब इन्होंने बोला है कि भैया हमको कंसाइनी का खाता भी बना के बनाओ, ठीक है। तो कंसाइनी को तीन चीजों के लिए क्रेडिट देना है, एक डायरेक्ट एक्सपेंसेस अठारह हजार, दो कंसाइनी के इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस बत्तीस हजार, और तीन कंसाइनी की कमीशन तिहत्तर हजार पाँच सौ, और डेबिट दो उसको सेल के लिए सात लाख पैंतीस हजार। तो जो बैलेंसिंग फिगर में आया वो अमाउंट नेट रिसीवेबल या पेबल है, तो सर आज वो रिसीवेबल है। तो मालिक छः लाख ग्यारह हजार पाँच सौ रुपये आपके कंसाइनी खाते का बैलेंसिंग फिगर है, जो नाम है वो आप भर लेना। सात पैंतीस के आगे लिखना टू कंसाइनमेंट, और अठारह हजार बत्तीस हजार और तिहत्तर पाँच सौ के आगे भी लिखना बाय कंसाइनमेंट, और बैलेंसिंग फिगर में छह लाख ग्यारह हजार पाँच सौ बाय बैलेंस कैरी डाउन। और इसके साथ इसके साथ आपका ये क्वेश्चन, ये चैप्टर समाप्त हुआ। होपफुली एग्जाम के बाद अब आपको कभी जीवन में इसे ना पढ़ना पड़े। ये आखिरी बार पढ़ाया आपने एग्जाम के लिए, और बस एग्जाम में वो छाप किया जाना और उसके बाद रख देना इसको डब्बे में, क्योंकि वो आपको जीवन में सीए फाइनल तक कंसाइनमेंट अकाउंट नहीं पढ़ना है।
चलिए मालिक, कंसाइनमेंट चैप्टर अब हमने फाइनली पूरी मेहनत के साथ, पूरी दृढ़ता के साथ, पूरे मजे के साथ कंप्लीट कर लिया है। अब अगले चैप्टर में हम फिर मिलने वाले हैं और फिर एक चैप्टर ऐसा जो आसान है, आसान है, आपको भी आसान लगता है और आसान एक्चुअली है, लेकिन उसके बाद जो छोटे छोटे रहस्य हैं, अच्छे अच्छे क्रिटिकल पॉइंट्स हैं, वो डिस्कस करेंगे और टेन मार्क्स गारंटीड करेंगे। चैप्टर का नाम है बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट। ठीक है मालिक, अगले लेक्चर में मिलते हैं बी आर एस के साथ। तब तक के लिए till then bye bye, take care, love you.